Hello everyone, NK education channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। कल से बीपीएससी की परीक्षाएँ शुरू हो जाएंगी। हमारे चैनल की तरफ से आप सभी को अग्रिम शुभकामनाएं हैं। आप सभी अच्छे से अपने टेस्ट को करके आएँ और सभी क्वालिफाई हों। हम अब अपने सभी साथियों के लिए ऐसी शुभकामनाएं और भगवान से प्रे करते हैं। इसमें आज हम बहुत ज़रूरी सूचना देने के लिए इस वीडियो को बना रहे हैं, स्पेशली इसलिए क्योंकि कल एग्ज़ाम है और यह सूचना अभी थोड़ी देर पहले आई है, इसलिए से प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा वायरल करें ताकि किसी भी अभ्यर्थी का कोई नुकसान ना हो। बीपीएससी ने अभी अपनी साइट पर इस सूचना को डाला है जो कि सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन को लेकर है, क्योंकि सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन की वजह से आपकी पूरी तैयारी होते हुए भी आप क्वालिफाई नहीं कर पाते हैं। तो इस आवश्यक सूचना को ध्यान से सुनना, पढ़ना और चाहे तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लेना, और अगर बीपीएससी की साइट से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं तो वहाँ से आप डाउनलोड इसे कर लें। और सबसे पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब करें, क्योंकि आपको यहाँ पर एजुकेशन, BPSC, CTET सभी के रिगार्डिंग ऑथेंटिक न्यूज़ मिलेंगी। और प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करें क्योंकि हम सभी को मोटिवेशन मिलता है। आवश्यक सूचना यह है कि विज्ञापन संख्या सत्ताईस ओब्लिक दो हज़ार तेईस जो कि आपकी BPSC TRE two point zero की विज्ञापन संख्या है, ये सभी आपको पता होगा कि ये आपकी भर्ती की विज्ञापन संख्या है। ये आपको पता होना बहुत ज़रूरी है, नहीं है तो इसे आज आप नोट कर लीजिए। विद्यालय अध्यापक के पदों पर नियुक्ति हेतु सामाजिक विज्ञान विषय के प्रश्न पत्र तीन भाग में विभाजित हैं। यहाँ पर सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन एक ऐसा है कि इसमें जब ई एडमिट कार्ड सभी स्टूडेंट्स ने डाउनलोड किया तब भी इसमें प्रॉब्लम आई थी। पहला जो BPSC TRE one हुआ था उसमें भी प्रॉब्लम आई थी, कॉम्बिनेशन को लेकर बहुत प्रॉब्लम थी और अभी तक भी यह चीज़ क्लियर नहीं हुई है क्योंकि बहुत सी भ्रांतियाँ विभाग तक गईं, इसीलिए उन्होंने आवश्यक सूचना को अभी आ, अपने उस पर ट्वीट किया है और साइट पर भी डाला है, जिसमें सामाजिक विषय के प्रश्न पत्र तीन भाग में विभाजित होंगे। आप देखना सामाजिक विज्ञान के भाग एक भाषा जिसकी अर्थ है, भाग दो सामान्य अध्ययन एवं भाग तीन होगा सामाजिक विज्ञान। अब ये किस किस तरीके से होंगे? भाग तीन जो है, अब यह भाग तीन जो है मेन जो है भाग तीन जिसमें सामाजिक विज्ञान आएगा वो दो सेक्शन में डिवाइड है, दो सेक्शन में डिवाइड है। पहला सेक्शन और दूसरा सेक्शन में विभाजित होने में अगर अभ्यर्थी सेक्शन वन में इतिहास या भूगोल विषय के प्रश्नों के उत्तर देने के लिए चयन करेंगे तो सेक्शन दो में अभ्यर्थी भूगोल यदि सेक्शन एक में चयन नहीं किया है तो अब तो है, क्योंकि अगर आप यहाँ पर ध्यान रखना आपको केवल इतिहास या भूगोल में से एक एक विषय रखना है, चाहे आप सेक्शन एक में रख लें उसे, चाहे सेक्शन दो में रख लें। ये मेन चीज़ है कि एक में इतिहास आ जाना चाहिए और एक में भूगोल आ जाना चाहिए। ये यहाँ पर कॉम्बिनेशन बनेगा इनका।
ओब्लिक करके अर्थशास्त्र अगर आपने वहाँ पर चयन नहीं किया है तो राजनीति शास्त्र के प्रश्नों के उत्तर देने के लिए चयन करेंगे। उदाहरण स्वरूप इसे और क्लियर करने के लिए अगर उम्मीदवार द्वारा सेक्शन एक में इतिहास विषय का चयन किया गया, यानी कि आपने सेक्शन एक में इतिहास चुन लिया, तो सेक्शन दो में भूगोल, अर्थशास्त्र, राजनीति शास्त्र में से किसी एक विषय का आप चयन करेंगे। अगर आपने सेक्शन एक में इतिहास ले लिया, आपने सेक्शन एक में इतिहास ले लिया, तो आप सेक्शन दो में क्या लेंगे? अब सीधा इतना ही सोच लीजिए, फिर सेक्शन दो में आप में आपको इनमें से एक लेना होगा, भूगोल लें या अर्थशास्त्र लें या राजनीति शास्त्र लें, इनमें से किसी एक विषय का चयन आपको करना होगा। अगर उम्मीदवार सेक्शन एक में भूगोल विषय का चयन कर लिया और इसका उल्टा करते हैं कि अगर आपने अब सेक्शन एक में ही भूगोल विषय का चयन कर लिया है तो अब सेक्शन दो में क्या लेंगे, तो फिर आप सेक्शन दो में अर्थशास्त्र, राजनीति शास्त्र में से किसी एक का विषय करेंगे। तो यहाँ पर अब इतिहास नहीं है। यहाँ देखना आप, अगर आपने सेक्शन ए में भूगोल ले लिया तो फिर सेक्शन दो में जाने पर इतिहास नहीं है, अर्थशास्त्र और राजनीति शास्त्र बच जाता है। जबकि जब आप अगर सेक्शन ए में इतिहास ले लेते हैं वहाँ पर ऐसा नहीं है, सेक्शन दो में भूगोल और अर्थशास्त्र और राजनीति शास्त्र में से चुनेंगे। लेकिन अगर आपने सेक्शन एक में ही भूगोल चुन लिया है तो सेक्शन दो में जरूरी है नहीं है, जरूरी नहीं है ही नहीं कि आप इतिहास लें, फिर अर्थशास्त्र, राजनीति शास्त्र और विषय ये आपको लेना है। ये इतना कंफ्यूजिंग है कि आप इसका स्क्रीनशॉट ले ले तो बेहतर है और अच्छे से समझ ले तो बेहतर है। कई बार सच में कंफ्यूजन हो जाता है इस चीज़ को लेके कि क्या है क्या नहीं, क्योंकि यहाँ पर देखिए सेक्शन एक में हम इतिहास ले रहे थे तो सेक्शन बी में हम भूगोल, अर्थशास्त्र और राजनीति शास्त्र, लेकिन अगर हम इसका करके सेक्शन ए में ही हम भूगोल ले लेते हैं तो सेक्शन दो में फिर आप देखिए आप, आपके पास फिर सिर्फ अर्थशास्त्र और राजनीति शास्त्र बच जाता है। आपको इन दो में से किसी एक को लेना होगा। तो इस प्रकार से आपका सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन बनता है। और ये डेट देखिए आज की यहाँ पर छः तारीख की है, इन्होंने अभी थोड़ी देर पहले इसे साइट पर अपलोड किया है, ट्वीट किया है। तुरंत हमने वीडियो बनाया, हमने ये भी नहीं देखा कि कितना समय है कितना नहीं है, क्योंकि ये अभ्यर्थी के लाभ से जुड़ा हुआ मुद्दा है, आपके हित से जुड़ा हुआ मुद्दा है। इसलिए इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और वीडियो को अंत तक देखने के लिए thank you and thanks for watching. और आप एक बार स्क्रीनशॉट ज़रूर ले गए अगर इसमें समझ में कुछ नहीं आया है तो, इसलिए मैं इसे मिनिमाइज़ कर लेती हूँ। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें ताकि अच्छे से इसे आप समझते रहें। Okay, thank you.